आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello everyone, let's solve this question question में आपको पूछ रहा है मुहम्मद बिन तुगलक shifted his capital from Delhi to where options आपके पास दौलताबाद, कलंजी, कनाच and लौहर तो सीच सबसे पहले हम यहाँ पर समझते हैं कि who was the मुहम्मद बिन तुगलक तो मुहम्मद बिन तुगलक बिन तुगलक was the emperor of emperor of तुगलक dynasty तुगलक dynasty he was the Muslim emperor right, he was the Muslim emperor of Delhi Sultanate Delhi Sultanate का Muslim Emperor था तुगलक dynasty का emperor था यह उसने जो साशन कियाता तेरह सथपच्चिस से तेरह सथावक्यवन तक कियाता इसका साशन कब से कब तक चला था तेरह को कब तक चला था after his death फिरोज साथ उगलक ने इसको succeed किया था और राइट बट अपने सासनकाल में इसने अपने सासनकाल में इसने जो capital city थी, capital city was Delhi, capital city डेली थी बट बट 1327 में मतलब 1327 में इसने capital city ट्रांसफर की कहां से कहां दौलताबाद, डेली से डौलताबाद, डेली से डौलताबाद, जो कि अगर आज की टाइम में आप पूछो कि what is this place, तो this is known as देवगिरी, देवगिरी या देवगिरी, in महराष्ट्रा, in महराष्ट्रा, तो इन्होंने क्या किया था, कि डेली से 1327 में मुहमद मिन दुगलख ने 1327 में capital city को डेली से डौलताबाद ट्रांसफर कर दिया था, और ऐसा क्यों किया था, क्योंकि इनके एक्कॉर्डिंग डेली was not the safe place, डेली जो था वो, safe place इनके according नहीं था, तो इसलिए इनोंने क्या किया, यहां से दौलताबाद के लिए capital को ट्रांसफर कर दिया, तो answer is, the correct answer of this question is option A, I hope solution clear हुआ होगा, thank you Classics to 12 से लेके, Need IIT जेही, Means और Advanced के लेवल तक, 10 मिलियन से जादा स्टुडिंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करे डाउटने टाप, यह WhatsApp कीचे अपने डाउट्स, 8444 चार्स उपर